करते रहिए रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन होते रहेगा रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन अलुआ रजिस्ट्रेशन। नमस्कार, मैं हूं Purushotam Pandey, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। अलुआ रजिस्ट्रेशन वाला ही सिचुएशन आने वाला है और ये आखिरी फैसला होगा आपका। जी हाँ, आखिरी फैसला होगा सोलर पैनल सिस्टम का डिसीजन लेने का कि आपको अपने घर में सोलर पैनल सिस्टम सब्सिडी वाला चाहिए या बिना सब्सिडी वाला चाहिए, ठीक है। और कुछ ऐसे अपडेट आए हैं Muft bijli yojana, जिसको कि PM सूर्य घर योजना भी कहते हैं, जिसके थ्रू सोलर पैनल सिस्टम लगाना बहुत आसान हो गया है और आपके साथ बिल्कुल भी फ्रॉड नहीं होगा। तो क्या है पूरा अपडेट बताऊंगा और आखिरी फैसला किस तरीके से होने वाला है पूरे डिटेल में बताऊंगा इस वीडियो में। तो वीडियो को पहले से ही लाइक कीजिए, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आरंभ करते हैं। तो देखिए, आखिरी फैसला इस तरीके से होगा कि देखिए पूरा 2024 का ए, जो प्लान था एक करोड़ लोगों के घर में सोलर पैनल सिस्टम लगाने का था। अब ये महीना कौन सा चल रहा है, ये शुरुआती महीना नहीं था, शुरुआत का महीना नहीं है, ये सितंबर मंथ है, यानी नौवीं नौवां महीना चल रहा है और सिर्फ और सिर्फ तीन महीने बचे हैं सोलर पैनल सिस्टम लगाने के लिए आपको। यानी एक करोड़ लोगों के घर में सोलर पैनल सिस्टम लगाना है। तो अभी यदि आप अप्लाई कर रहे हो, और मैं गारंटी के साथ बोल रहा हूं, यदि आपने सितंबर के महीने में अप्लाई कर लिया तो आपके घर में सोलर पैनल सिस्टम अभी जो सब्सिडी का स्कीम चल रहा है उसके अंतर्गत लग जाएगा। लेकिन अब यदि अक्टूबर नवंबर में आप जाते हो तो आपको पता है वैसे भी फेस्टिव सीजन स्टार्ट हो चुका है और इस सीजन में और भी डिले होता जाएगा आपका प्रोसीजर, ठीक है। तो सबसे पहले यह समझना होगा कि रजिस्ट्रेशन जब आप करते हो तो उसके बाद सात से आठ या दस दिनों का समय लग जाता है जब आपका फिजिबिलिटी रिपोर्ट आता है। उसके बाद आप वेंडर सेलेक्ट करते हो जो कि एम्पैनल्ड वेंडर होता है, और उसके थ्रू लगाने तक यदि 2024 खत्म हो गया तो सब्सिडी तो वैसे भी नहीं मिलेगा। लेकिन अभी यदि इतना ही टाइम को देखते हुए सितंबर के महीने में आपने अप्लाई किया तो 100% आपको सब्सिडी मिलेगा। और देखिए अगस्त के महीने में जो आ, संसद में जाके बोला भी गया था, क्या बोला गया था कि लगभग 14 लाख लोगों का एप्लीकेशन जो है वो रिसीव हुआ है, ठीक है, उतने लोगों को सब्सिडी मिल चुका है। अब एक करोड़ में सिर्फ 14 लाख लोगों ने वहां पे सब्सिडी के लिए अप्लाई किया है। तो उस हिसाब से देखिए तो आपके पास एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है जो आप सोलर पैनल सिस्टम में जो अभी सब्सिडी चल रहा है ना उसको अवेल करने का। तो वैसे भी सब्सिडी बता देता हूं कि एक किलोवाट का सोलर पैनल सिस्टम लगाओगे तो थर्टी थाउजेंड का सब्सिडी मिलेगा, टू किलोवाट का लगाओगे तो सिक्सटी थाउजेंड का सब्सिडी मिलेगा, और यहीं पे तीन किलोवाट का सोलर पैनल सिस्टम लगाओगे तो सेवेंटी एट थाउजेंड का सब्सिडी मिलेगा। तो ये पूरा स्कीम जो है PM Surya Ghar योजना, Muft bijli yojana में चल रहा है और इसको लगवाने का अब आखिरी दौर है जिसमें आप अप्लाई कर सकते हो। और ये यदि महीना बीत गया ना तो उसके बाद मैं भी गारंटी नहीं लूंगा, कि आपको सब्सिडी मिलेगा या नहीं मिलेगा। ठीक है, तो ये मेरा आखिरी अपील है आप लोगों से। अब बात करते हैं कि आ, क्या बड़ा अपडेट हुआ है। देखिए क्या हो रहा था कि एक किलोवाट, दो किलोवाट, तीन किलोवाट, यानी आप इस रेंज में आप लगाते हैं, यानी पूरा एक किलोवाट का लगाया तो आपको उतना सब्सिडी मिलेगा थर्टी थाउजेंड का, टू किलोवाट का लगाया तो सिक्सटी थाउजेंड का सब्सिडी मिलेगा, तीन किलोवाट का लगाया तो सेवेंटी एट थाउजेंड का सब्सिडी मिलेगा। लेकिन बहुत से लोगों के आ, का जो सोलर पैनल सिस्टम लगाने का है वो कई लोग लगाते हैं वन पॉइंट फाइव किलोवाट का लगाते हैं, यानी दो किलो दो पैनल के जगह तीन पैनल लगाते हैं एन टाइप टॉपकॉन, तो वो 1.5 किलोवाट का हो जाता है। यहीं पे यदि दो किलोवाट से कोई ज़्यादा लगाता है तो 2.5 किलोवाट का लगा लेता है। तो उसके लिए कोई एक्स्ट्रा प्रोविजन ही नहीं था अभी तक, यानी तीन किलोवाट सीधा सीधा तो दिख रहा था कि सब्सिडी ये मिलेगा, लेकिन उन सब डेढ़ किलोवाट ढाई किलोवाट वाले लोगों के लिए कोई सब्सिडी में स्कीम नहीं था, मतलब सब्सिडी में कोई ऐसा प्रोविजन नहीं था कि उतने का पूरा बेनिफिट उनको मिले। तो यहाँ पे ministry of new and renewable energy और PM Surya Ghar योजना के जो कर्ता धर्ता हैं उन्होंने एक फैसला लिया कि यदि कोई 1.5 किलोवाट का भी सोलर पैनल सिस्टम लगाता है तो जो स्केल है ना उसके अकॉर्डिंग उनको सब्सिडी जाना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे ऐसे चल रहा है कि यदि आप एक किलोवाट का सोलर पैनल सिस्टम लगाएंगे तो थर्टी थाउजेंड का सब्सिडी तो मिलेगा ही मिलेगा। अब यदि पॉइंट फाइव एक्स्ट्रा आपने लगाया तो यहाँ पे थर्टी थाउजेंड आपको मिल रहा था एक किलोवाट पे, अब पॉइंट फाइव से उसको मल्टीप्लाई कीजिए तो वो पंद्रह हजार रुपये हो जाता है। तो यहाँ पे टोटल जो 1.5 किलोवाट पे सब्सिडी मिलेगा वो लगभग 45,000 का सब्सिडी मिलेगा, इतना ही होता है, तो पैंतालीस हजार का सब्सिडी आपको मिल जाएगा। अब जैसे बात करते हैं कि 2.5 किलोवाट का कोई सोलर पैनल सिस्टम लगाएगा तो 1 किलोवाट का 30,000, 2 किलोवाट का 60,000 और यहीं पे 2.5 यानी 0.5 किलोवाट, तो तीसरा किलोवाट पे क्या आपको सब्सिडी मिल रहा था, 18,000 का सब्सिडी मिल रहा था। तो यहाँ पे 18,000 मल्टीप्लाई बाय 0.5 हो जाएगा, तो यहाँ पे 9,000 और भी एड ऑन हो जाएगा। तो यदि 2.5 किलोवाट का कोई सोलर पैनल सिस्टम लगाता है तो उसको लगभग 69,000 का सब्सिडी मिलेगा। तो ये सब्सिडी में जो सीएफए करके मेंशन है, यानी सेंट्रल फाइनेंस असिस्टेंस करके जो मेंशन है, जिसको कि हम सब्सिडी भी बोलते हैं, उसमें ये क्लियर कर दिया गया है और ये लेटेस्ट अपडेट है जिसके थ्रू आप अपना सोलर पैनल सिस्टम पे सब्सिडी ले सकते हैं। तो अब जो भी वेंडर्स हैं जो आपको बोलता है कि एक किलोवाट वाला ही डेढ़ किलोवाट पे अप्लाई होता है, ढाई किलोवाट ही दो किलोवाट ही सब्सिडी मिलेगा जो दो किलोवाट पे मिल रहा था, तो वो वैसा नहीं है।
अब उसको आप अच्छे तरीके से बताओगे कि मेरा यदि कुछ एक्स्ट्रा लगा है या कम लगा है तो उसके अकॉर्डिंग मेरा सोलर पैनल पे जो सब्सिडी का है वो मुझे लेना है, और उसके अकॉर्डिंग ही आपको PM सूर्य घर पोर्टल पे लिख देना है। तो वहां पे आपको इस तरीके से सब्सिडी आपके खाते में आ जाएगा, समझ रहे ना। और ये आप नहीं करोगे ना तो वो ही बात हो जाएगी अलुआ सब्सिडी वाली बात, ठीक है। और जब अलुआ सब्सिडी वाली बात हो जाएगी तो सब्सिडी आपके खाते में आएगा ही नहीं। तो देखिए अभी के लिए जो प्रोविजन है उसमें गवर्नमेंट भी अपडेट कर रही है, और ये एक करोड़ का जो बेनिफिट है ना, एक करोड़ लोगों के घर में सोलर पैनल सिस्टम लगाने का जो प्रोविजन है ना, इसका ज़्यादा से ज़्यादा, और अब तो क्लियर हो गया कि किस तरीके से आप सोलर पैनल पे सब्सिडी ले रहे हो, तो इसके थ्रू आप सोलर पैनल सिस्टम अपने घर में जल्द से जल्द लगा सकते हो। और वैसे भी आपको पता है ये सितंबर का महीना भी चल रहा है, सितंबर के बाद क्या आएगा, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर 2024 खत्म, ठीक है। अब जब 2024 खत्म तो ये योजना भी खत्म हो जाएगा। फिर उसके बाद 2025 में हर साल देखा गया है कि जो सोलर पैनल का सब्सिडी का चंक है ना वो कम होता गया है। तो 2025 में सब्सिडी होगा जरूर, मुझे लग रहा है कि 2025 में भी सब्सिडी होगा, लेकिन ये सब्सिडी इतना ज़्यादा रहेगा इसकी जो अनुमान है ना वो बहुत कम दिखती है मुझे। तो उसके अकॉर्डिंग आप अभी के अभी सोलर पैनल सिस्टम के लिए जो सब्सिडी के लिए अप्लाई करना है वो अभी कर सकते हो और इसका बेनिफिट जल्दी से जल्दी उठा सकते हो। कैसा लगा और किस तरीके से आप सोलर पैनल सिस्टम पे सब्सिडी अवेल करने वाले हो, हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें, चैनल बनाए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। इसी तरीके का हेल्पफुल वीडियो को देखते रहने के लिए, चैनल पे बार-बार आने के लिए आपका बहुत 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 धन्यवाद। जय हिंद।